हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी को आपके अपने चैनल या मम्स की चिन में तो कैसे हैं आप सभी जरूर अच्छे होंगे तो फ्रेंट्स आप सबसे निवेदन है अगर मेरी वीडियो थोड़ा भी पसंद आती हो तो फ्लीज लाइक एंड सस्क्राइब जरूर कर दीज हैं तो साम में आप कभी भी इसे खा सकते हैं पुर्ए एक महिना के लिए भी ए स्टोरी इसे करके रख सकते हैं तो चलिए हम सबसे पहले बड़ा एक भड़तन ले लिएं उसमें हम आधा गेहूं का आठा और आधा हम मैदा रख लिए हैं 300 जितना वजन से है उसमें हम खूरा साम आधा चमश कमश कलांजी थै नहीं तो करवा लगेंगे, तो तो थोड़ा साम कलांजी डाल दिए और इसkach़गो सानी क हम, चाहे तो रिफाइन वाइल है area गीह ह हम रिफाइन वाइल इसमें डालने है तो हम 2-3 चमश बरत different stories हम को हम अच्छ से मीक्स करेंगे अब दोनों हाथ से हम अच्छे से मिलाएंगे इसे बहुत ही खसता बनेगा फ्रेंज आप ठंड के समय में आपको नास्ता साम के समय बनाने का मन नहीं करता है तो आप चाहे तो एक बारी से बना लेंगे और पूरे महीने दिन के लिए आठ दिन के लिए पंदर दिन के लिए स्टोर भी करके रख सकते हैं अगर आप बैचलर भी है तो वो बना सकते हैं बीना बेले हम आपको अराम से आप बना सकते हैं बैचलर भी है तो देखिये दोनों हथेलि से आप अच्छे से इसको रगर के हम अच्छे से मल लेंगे देखिया मूठी बंधने लगे तो और इफाइन मत डालिएगा अगर मूठी नहीं बंदेगा तो थोड़ा सा और रिफाइन वाईल डाल दीजेगा या घी डाल दीजेगा अब इसमें हम क्या कहे हैं थोड़ा सा हम हल्का गुणगुणा पानी लेके थोड़ा-थोड़ा हम डालेंगे और इसको हम गूथ लेंगे हadımक hitting friends चाहे तो आप इसे सिर्फ मया दा से बना सकते हैं या गेहों के आटे से भी बना सकते हैं लेकिन कोई कोई होता है मैदा नहीं खा पता है या गेहों का आटा गा अच्छा नहीं लगता है तो आप उपने मर्जी इसे कर सकते हैं हम दोनों mix कर दिये हैं इस तो अब अच्छे से हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको हम विल्कुल आटे की तरह हम त्यार कर लिए हैं देखिया अब इसको हम साइड कर लेते हैं अब इसका हम लोई तोड़ेंगे तो फ्रेंट्स बीना बेले भी हम दिखाएंगे और बेल के भी दिखाएंगे जिसे बेलने नहीं आता है वो कैसे आसानी से इसे बेल लेंगे और हम बेल के भी बताएंगे हम दो तरीका इसमें दिखा रहे हैं तो बेलने तो सभी को आता ही है, किसी किसी को अगर नहीं आता है, तो ओ भी हम आसान तरीका बताएंगे आपको, तो दोनों आप ट्रिक देख लीजेगा, जो आपको सुभधा हो आप बना सकते हैं, एक लोई में हम थोड़ा सा सुखा आठाए लगा देंगे, और इसको हम बे भेल के त्यार कर लेंगे, ना ज्यादा मोटा ना ज्यादा पतला, देखे इस तरह से, बिल्कुल रोठी के तरह, आप इसको हम एक चाकू से हम पतले पतले आकार में हम काटेंगे, इस तरह से हम सारे को कट करके त्यार कर लेंगे, देखे इस तरह से बिल्कुल चिपकेगा नहीं, बिल्कुल अराम से निकल जाएगा, अब इसको एक आप प्लेट पे भी आप रख सकते हैं, कोई पेपर डाल के तो बिल्कुल नहीं चिपकेगा, इस तरह से हम पेपर पे डालते जाएंगे एक और हम दिखाते हैं आपको वो कैसे बीना हम बेले हुए कैसे हम बनाते हैं तो उसमें भी हम एक लोई लेके सुखा हम थोड़ा सा आठा लगा देंगे उसको हथेली से पहले इस तरह से देख सकते हैं इस तरह से हम जितना हो सके उतना हम फैलाएंगे इस तरह से जिन्हें बेलने नहीं आता है रोटी तो ओ आराम से इस तरह से बनाके ओ नासा बना लेंगे इस तरह से हम जितना आपको को दोनों हाथ से फैलाना हो आप फैला दीजेगा अब इसमें फिर से हम थोड़ा सा हम सुखा आठा लगा देंगे और एक हम थाली लेंगे ओ मोटे तले का थाली लेंगे अब उससे हम दबाएंगे तो देखे इस तरह से हम दबा दबा के इसको हम उलट पलट के हम इसको पतला बनाएंगे तो जितना आपको तागत है उतना अराम से इसको चारो तरफ फैला घुमा घुमा के चारो तरफ से हम पतला कर लेंगे अराम से हो जाता है फ्रेंज थोड़ा सा आप दबाईएगा तो हो जाएगा अब इसको हम पहले ही जैसे कट किये हैं उस तरह से हम कट के त्यार कर लेंगे इसको भी हम उसी पेपर पे डालते जाएंगे एक और हम बता देते हैं आपको तो बीना अगर देखे इस तरह से हम लोई डाल दिये और इसको करेंगे असानी से हो जाता है एक और आप कोशिस कीजिएगा जरूर होगा अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हो तो फ्लीज लाइक कर दिजेगा अगर चैनल में अभी तक नए है तो सस्क्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा देखे इतना अराम से पतला सा बेल लाई हो गया अगर उपर से थोड़ा सा बेल ना है तो आप उपर से थोड़ा सा हलका बेल भी सकते हैं इसको फिर से हम कटिंग कर देंगे इस तरह से हम कट कर के बना लेंगे तो सामके समय थोड़ा सा चटपटा खाने का अकमन भी लगता है चै के साथ और ठंड के समय बनाने का मन नहीं करता है तो आप इस तरह से एक बार बनाई और पूरे हफ्ते भर बनाके खास सकते हैं तो इस तरह से हम सारे को पेपर पे हम डालते जाएंगे एक बार में ही, अब जब खतम हो जाए उसके बाद हम गैस पे कराही गरम करेंगे, कराही जब अच्छे से गरम हो जाए तो उसमें हम तेल डालेंगे, तो तेल रिफाइन वाइल हम डाल रहे हैं, अब तेल को भी हम एक डालेंगे उपर तैर के आ जाये तो समझे हो गया तो अब तेल जाके गरम हुआ है तब इसको हम निकाल लेंगे अब तेल अच्छा से गरम हो गया तो चेक कर लेंगे देखिए डालते ही उपर खिल के आ गया तो बिल्कुल तियार हो गया अब इसमें हम चारो तरफ से थोड़ा-थोड़ा हाथ से ही हम उठा के रखते जाएंगे थोड़ा-थोड़ा करके हम चारो तफ फेला के हम डालते जाएंगे अगर चिपका भी पहले से होगा तो तेल में जाते ही अलग-अलग खिल के निकल जाएगा अब एक मिनिट वेट करके आप तब इसको हम थोड़ा सा कलशी से हम चलाएंगे अब फ्लेम थोड़ा सा हलका इसम है मीडियम भी कर सकते हैं मीडियम हाई कर सकते हैं पहले तो हाई था ही उसके बाद बीच में थोड़ा सा मीडियम भी कर सकते हैं जिससे क्या होगा जलेगा नहीं या थोड़ा अंदर तक पक जाएगा नहीं तो क्या होगा ऊपर में जल जाएगा और अंदर कच्छा ही रह जाएगा तो थोड़ा सा flame को medium कर दीजेगा फिर last में हम निकाल के ने के बाद फिर high करके जब अच्छे से तिल गरम हो जाएगा तब डालिएगा तो इस तरह से हम medium flame करके इसको और कुछ पकाएंगे थोड़ा दिर में एक से दो मिनट में देखिए इतना सुन्दर कलर जब आ जाए पुरा golden brown हो जाएगा तब इसको हम निकाल लेंगे देखिए इस तरह से हम निकाल लेंगे और एक हम paper पे हम डालते जाएंगे जिससे जो भी इसरा तेल होगा सब paper में लग जाएगा और फिर जब कुछ तेल ठंडा हो जाएगा तो आब इससे हम रखेंगे इस तरह से हम सारे त्यार कर लिए तो देखिए अब पूरे हपते के लिए आप इस तरह से नास्ते बना के त्यार कर सकते हैं अब जब हपते के लिए एक बार ठंड में बना के त्यार कर सकते हैं तो है ना असान तरीका फ्रेंस तो इस तरह से आप बनाए पूरे फैमली को खिलाएए कोई रिलेटिव के अगर देना हो तो आप दे सकते हैं कभी बना के स्टॉक भी कर लीजे और कोई मिहमान भी घर में आए ज्यादा से तो आप ठंड के समय उन्हें खिला भी सकते हैं तो फ्रेंस मेरी वीडियो आप लोग को अच्छी लगती हो तो फ्लीज लाइक शियर जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके कीजिए ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट और अपना प्यार्द हमें दीजिए तो फिर मिलती हूने इस वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स फर वाचिंग